नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। Yes bank इन दिनों अपने ग्राहकों को नो बोल रहा है। नहीं, आप तीन अप्रैल तक हर दिन पचास हजार रुपये से ज़्यादा नहीं विड्रॉ कर सकते हैं। ये टोटल भी पाँच लाख से अतिरिक्त नहीं हो सकता। ये नहीं कि बीस दिनों में पचास पचास हजार करके दस लाख रुपए निकाल लें। किसी भी नॉर्मल पीरियड में आम नागरिकों के लिए मासिक खर्चे के लिए पाँच लाख रुपए पर्याप्त अमाउंट से कहीं ज़्यादा होता है। मगर अगर कोई व्यापार से जुड़ा हुआ हो या किसी बिजनेस खाता हो तो क्या करेगा? उसका तो पूरा का पूरा कारोबार ही ठप पड़ जाएगा। क्या आप उसके जगह होते तो चैन की नींद सो पाते? अभी छह महीने भी नहीं हुए सितंबर 2019 में Punjab and Maharashtra cooperative bank के क्राइसिस का और एक नई समस्या। परेशानी सिर्फ yes bank के डिपॉजिटर्स को नहीं है, उनके साथ तो पूरी एक कड़ी जुड़ी हुई है। भारत की इकोनॉमी ऐसे भी बहुत अच्छे हालत में नहीं है, ग्रोथ रेट बहुत गिर चुका है, किसी भी सेक्टर में बिजनेस पिकअप नहीं कर रहा है और नौकरियों की तो पूछिए ही मत। हालांकि आम जनता को बैंकों पर भरोसा होता है, सेक्टोरल एक्सपर्ट्स स्पष्ट कहते हैं रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट या बैंकिंग नाम की कोई चीज होती ही नहीं है। ये बात खास तौर से प्राइवेट बैंक्स के लिए कहा जाता है क्योंकि सरकारी गारंटीज कम होते हैं। Yes bank तो भारत की चौथी बड़ी प्राइवेट बैंक है। सरकार ने तो Yes Bank के लाखों खाता धारकों को आश्वासन दिया है कि उनको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन क्योंकि बैंकिंग खतरों से परे नहीं है, हर खाता धारक को जानकारी बढ़ानी चाहिए और अपना रिस्क कैसे कम किया जाए उसके बारे में एक्सपर्ट ओपिनियन लेना चाहिए। हिंदुस्तान के बैंकिंग हिस्ट्री के कुछ पहलुओं के बारे में जानने का ये सही समय है। पिछले साल बैंकिंग इंडस्ट्री के कई महारथियों ने bank nationalisation के 50 साल पूरे होने की बात को कमेमोरेट किया था।
दुनिया के इतिहास में 20 जुलाई 1969 अहम दिन है। चाँद पर मनुष्य ने पहला कदम रखा था। ठीक उसी दिन भारत में इंदिरा गांधी की सरकार ने 14 प्राइवेट बैंक्स को नेशनलाइज किया था। ये एक अभूतपूर्व कदम था। इन 14 बैंकों में नागरिकों के टोटल डिपॉजिट्स का लगभग पिचासी परसेंट जमा थे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ऑफिशियल हिस्ट्री में इस फैसले के बारे में ये पंक्तियाँ लिखी हुई हैं। By any measure, this was the defining economic event of not just the 1960s, but the next three decades. Its reverberations have still not died down. It remains without doubt the single most economic decision taken by any government since 1947. Not even the reforms of 1991 are comparable in their consequences, political, social and of course economic. उस समय की सरकार को इतनी महत्वपूर्ण कदम उठाने की जरूरत क्यों हुई? दरअसल आजादी के बाद बैंकिंग सेक्टर का परफॉर्मेंस एक तरफ तो ठीक-ठाक था और एक्सपैंड कर रहा था, वहीं दूसरे तरफ बैंक फेलियर्स रेगुलरली हो रहे थे। एक अनुमान के अनुसार 1947 से जब हिंदुस्तान आजाद हुआ और 1969 तक जब बैंक्स नेशनलाइज हुए, 650 से ज्यादा बैंक्स फेल हुए थे। इससे पहले 1935 और 1947 के बीच बैंक फेलियर्स का टोटल करीब 900 था। 1963 में बनी महानगर सत्यजीत रे की एक बहुत मार्मिक फिल्म है। इस फिल्म की मुख्य किरदार एक मिडिल क्लास हाउसवाइफ हैं। वे परिवार की इकोनॉमिक बर्डन को कम करने के लिए सेल्स गर्ल की नौकरी करने लगती हैं। हस्बैंड एक प्राइवेट बैंक में छोटा-मोटा नौकरी करता है। वो शुरू में तो अपनी पत्नी के गुण गाता है, मगर फिर परिवार में उनकी तारीफ सुनकर इनसिक्योर फील करने लगता है। वह तय कर लेता है अपनी पत्नी को नौकरी छोड़ने को कहेगा, लेकिन उसके पहले एक दिन सुबह ऑफिस जाता है और पता चलता है बैंक फेल कर गया है, उसकी नौकरी चली गई, अब उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, उसकी पत्नी को नौकरी करते रहना पड़ेगा।
महानगर की कहानी महज काल्पनिक नहीं थी। ऐसे बैंक फेलियर्स का सिलसिला उस पीरियड में कॉमन था, आम बात थी। इसी वजह से इंदिरा गांधी की सरकार ने bank nationalisation का अहम कदम उठाया था। इंदिरा गांधी के हिसाब से हर नागरिक को, चाहे अमीर या गरीब, बैंक्स का इक्वल एक्सेस मिलना चाहिए। फैसला लेकिन यूनानिमस नहीं था। फाइनेंस मिनिस्टर morarji desai ने इस्तीफा दे दिया। उसी दौरान कांग्रेस में विभाजन भी हुआ। इंदिरा ने ओल्ड गार्ड से अलग नई पार्टी बना ली। बैंक फेलियर्स का भारत में लंबा इतिहास है। मुख्य तौर पर बैंक फेलियर्स का कारण रेकलेसली ऋण का वितरण होता है। शुरू के दिनों में ऋण दिए जाते थे या तो पर्सनल सिक्योरिटी पर या फिर नॉन परफॉर्मिंग प्राइवेट कंपनीज के शेयर्स के अगेंस्ट। स्वाभाविक था, बहुत लेनदार पैसे लौटा नहीं पाते थे। जब डिफॉल्टर्स की मात्रा बहुत बढ़ जाती थी और टोटल आउटस्टैंडिंग्स एक्सेसिव हो जाते थे, तब बैंक कोलैप्स या फेल हो जाता था। 2017 में भारत में देश की पहली मेजर बैंक फेलियर की सेस्क्वी सेंटेनियल या 150वीं एनिवर्सरी ऑब्जर्व किया गया था। उस बैंक का नाम था प्रेसिडेंसी बैंक ऑफ बॉम्बे। इस बैंक को ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1840 में लॉन्च किया था और ये 20 साल से ज्यादा समय तक यानी 1860 के दशक तक स्टेबल और प्रॉफिटेबल रहा। अठारह के भारतीय स्वाधीनता की पहली लड़ाई के बाद इस बैंक के बुरे दिन शुरू हो गए। बॉम्बे कॉटन मार्केट पर ओवर रिलायंस मुख्य गलती थी। कपास बाजार के एक्सपेंशन की वजह से अनेक नए बैंक शुरू किए गए, कंपटीशन बढ़ गया। आमदनी का मुख्य स्रोत चूंकि ऋण वितरण था, इस वजह से प्रेसिडेंसी बैंक ऑफ बॉम्बे के ओनर्स ने ज्यादा रिस्क लेना शुरू कर दिया। अचानक से भारतीय कॉटन मार्केट में जो उत्साह था पैनिक में तब्दील हो गया। जिन कंपनियों ने लोन्स लिए थे अब लौटाने की स्थिति में नहीं थे। प्रेसिडेंसी बैंक ऑफ बॉम्बे जो 25 साल से ज्यादा प्रॉफिटेबली चल रहा था, 1867 में बंद हो गया और मेजर बैंक फेलियर्स का सिलसिला शुरू हो गया। भारत के कई विख्यात आर्थिक इतिहासकारों के मुताबिक प्रेसिडेंसी बैंक ऑफ बॉम्बे का कोलैप्स और 2018 की पंजाब नेशनल बैंक स्कैम की कहानी कोई ज्यादा अंतर नहीं थी इन दोनों के बीच में।
ये वही स्कैंडल था जिसमें पीएनबी ने 11,000 करोड़ रुपयों से ज्यादा के लेटर ऑफ अंडरटेकिंग इशू किए थे नीरव मोदी, mehul choksi और उनके साथियों को। 1867 में प्रेसिडेंसी बैंक ऑफ बॉम्बे का फेलियर के पहले भी भारत में बैंकों को लेकर प्रॉब्लम्स देखने को मिला था। 18वीं शताब्दी के शुरुआत के दशकों में कई बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस कलकत्ता में शुरू हुए थे। उस समय यह शहर उद्योग का केंद्र था। वही समस्याएं, ज्यादा लायबिलिटीज और फ्रॉडुलेंट एंट्रीज। जब पूछा गया तो बैंकर्स ने क्राइसिस का मुख्य कारण अनलिमिटेड लायबिलिटी बताया। ब्रिटिश सरकार ने 1861 में लायबिलिटी रेगुलेट करने का कोशिश किया। इसके बावजूद Presidency Bank of Bombay fail कर गया, मतलब रेगुलेशन फुल प्रूफ नहीं था। बैंकिंग सेक्टर में एक नया दौर 1905 के बाद देखने को मिला। ये वही वक्त था जब स्वदेशी आंदोलन ने भारत में नया राजनीतिक जोश उत्पन्न किया। बहुत सारे स्वदेशी बैंकों को एस्टैब्लिश किया गया, स्वदेशी बिजनेसेस को फंडिंग मिलने लगा। 1913 तक साढ़े चार सौ से अधिक बैंकिंग कंपनीज का गठन हो गया था। वही हुआ जो इस अनरेगुलेटेड और कट थ्रोट इंडस्ट्री में हो सकता था। कई बैंक्स फेल कर गए। प्रमुख बैंक्स इनमें इंडियन स्पीशी बैंक और पीपल्स बैंक ऑफ इंडिया शामिल थे। इंडियन स्पीशी बैंक का कोलैप्स का कारण टिपिकल था। इस बैंक ने एक प्रसिद्ध मोती व्यापारी को बहुत ज्यादा लोन दे दिया। जब उसका बिजनेस ठप हो गया तो बैंक के बाहर भी ताला लग गया। उस समय के एनालिस्ट्स ने टिप्पणी की थी कि अगर बैंक के मैनेजमेंट ने अपने बैलेंस शीट को पहले से रिलीज किया होता तो फ्रॉड का अंदेशा मिल जाता। अभी भी जब भी कोई बैंक घोटाला का पता चलता है, विश्लेषक इसी बात को दोहराते हैं। फेल होने वाले बैंकों में इंडियन स्पीशी बैंक और पीपल्स बैंक ऑफ इंडिया अकेले नहीं थे। 1913-14 में कुल चौवन बैंक बंद हो गए और लोगों का बहुत पैसा डूबा। एक रिसर्चर ने कैलकुलेट किया 1913 के बाद के 50 सालों में लगभग 1800 बैंक फेल हुए थे।
शुरू में अक्सर कहा जाता था बैंक्स के फेलियर कोई एक भारतीय केंद्रीय बैंक जैसा इंस्टीट्यूशन ना होने के कारण हो रहे हैं। 5 मार्च 1934 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गठन हुआ, लेकिन इसके बाद भी बैंक्स लगातार फेल होते रहे। 1935 से 1947 के बीच तकरीबन 900 बैंक फेल हुए और उसके बाद जब तक bank nationalisation नहीं हुआ, एडिशनल 665 बैंक कोलैप्स कर गए। 1960 में लक्ष्मी बैंक का फेलियर और उसके ठीक बाद पलाई सेंट्रल बैंक का ठप हो जाना बहुत महत्वपूर्ण इवेंट्स थे। इसके बाद से डिपॉजिट इंश्योरेंस की प्रथा उन्नीस सौ बासठ में शुरू की गई। अमेरिका के बाद हिंदुस्तान दूसरा देश था जहां डिपॉजिटर्स के सेविंग को सरकारी इनिशिएटिव से सेफगार्ड किया गया। इस साल से डिपॉजिट इंश्योरेंस एक लाख रुपए से बढ़ाकर पांच लाख रुपए कर दिया गया है। बैंक फेलियर्स के अलावा कई और वजह थे उनको नेशनलाइज करने का। 1960 का दशक भारत के इतिहास में चैलेंजेस से भरा हुआ था। दो युद्ध लड़ने की वजह से उन्नीस सौ बासठ में चीन के विरुद्ध और 1965 में पाकिस्तान के खिलाफ भारत की अर्थव्यवस्था बहुत अच्छी नहीं थी। फिर कई साल तक लंबा अकाल या सूखा के बीच balance of payment crisis face करना पड़ा। ऊपर से दो प्रधानमंत्रियों की मृत्यु, जवाहरलाल नेहरू की मई 1964 में और लाल बहादुर शास्त्री की जनवरी 1966 में। इससे भी महत्वपूर्ण 1967 के जनरल इलेक्शंस थे। कांग्रेस बहुत रिड्यूस्ड मेजॉरिटी में केंद्र में तो जीती, मगर कई प्रांतों में ऑपोजिशन की कोalition सरकारें बनी और इंस्टेबिलिटी का दौर शुरू हो गया। इसका इंपैक्ट फाइनेंशियल वर्ल्ड पे भी पड़ा। इस सब के बीच कांग्रेस में घमासान लड़ाई। इंदिरा गांधी अपनी मर्जी की मालकिनी थी या फिर गुंगी गुड़िया। वॉर करने का तरीका उनका सीधा था और वेस्टेड इंटरेस्ट को डिस्टर्ब करते हुए उन्होंने बैंक्स नेशनलाइज कर दिए। सिलसिला लेकिन लंबा चला। सरकार के फैसले के खिलाफ जनसंघ और स्वतंत्र पार्टी के दो नेताओं ने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया। कोर्ट ने 10 फरवरी 1970 को सरकार के ऑर्डर को नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया। इंदिरा गांधी ने पुनः ऑर्डिनेंस जारी किया। जल्दी ही लोकसभा भंग कर दिया और हिंदुस्तान का पहला मिड टर्म पोल करवाया।
मेजॉरिटी हासिल करने के बाद इंदिरा गांधी ने bank nationalisation का कानून पास करवा लिया। bank nationalisation जादू की छड़ी नहीं थी, लेकिन बैंकिंग इंडस्ट्री को स्टेबलाइज करने में, उसमें डिपॉजिटर कॉन्फिडेंस बढ़ाने में और फाइनेंशियल इंक्लूजन को प्रमोट करने में इस फैसले का बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। इंदिरा गांधी की सरकार ने वही किया जो उस वक्त की रिस्पॉन्सिबल सरकार को करना चाहिए था। आज युग दूसरा है, चुनौतियां नई हैं और रियलिटीज ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हैं। किसी भी जिम्मेदार सरकार को आज के इंट्रिकेसीज को मद्देनज़र रखकर हर बैंक के अकाउंट होल्डर्स के इंटरेस्ट को सेफगार्ड करना चाहिए। जनता उम्मीद करेगी वो दौर रिपीट ना हो जब बैंकों का ध्यान चुनिंदा उद्योगपतियों और कनेक्टेड बिजनेस हाउसेस पर होता था। फाइनेंशियल इंक्लूजन की दुहाई बहुत दी जाती है, खाता खुलवाना सिर्फ उद्देश्य नहीं होना चाहिए। जनता के जो अकाउंट्स हैं उनकी रक्षा करना बहुत ज़रूरी है। 1969 में bank nationalisation करके यही कोशिश की गई थी। नए कॉन्टेक्स्ट में उसी तरह के इनिशिएटिव्स की ज़रूरत है। नमस्कार।